आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि किस अलफबेट से नाम शुरू होने वले जो पती या बॉइफरेंट अपनी बीवी के पक्के गुलाम होते है देगी शादी के बाद तो हर किसी की लाइफ बदल जाती है इसमें कोई दो रहे नहीं है शादी दो पहिये की गाड़ी की सवारी की तरह है जिसका एक पहिया पती है तो दूसरी पत्मी ऐसे में रिष्टा दुनों के आपसी सहयोग और समर्पन से चलता है पत्मी अगर समझदार और बैवारिक ना हो तो घर परिवार की हलत खराब होते देर नहीं लगते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं ऐसे नाम वाले पत्तियों के बारे में जो शादी के बाद ही अपनी पत्तनी के गुलाम बन जाते हैं पहला अल्फबेट है ए ए ए ए फॉर एपल इस नाम के पुर्शों को अपनी बीवी की सेवा करना बहुत अच्छा लगता है यह अपने मन की खुशी के लिए अपनी बीवी की हर बात मांते हैं और उने कोई तकलीफ नहीं देता है असल में इनका एक्स्ट्रा कैरिंग नेचर ही इने इनका बीवी का गुलाम बना देता है और कोई बात नहीं वे अपनी बीवी की हर तक्लीफ और सुख दुख को अपना मान कर चलता है ऐसे में किसी दवाब में नहीं बलकि अपनी मन की खुशी के लिए बीवी की हर बात मानते हैं और उने कुई तक्लीफ नहीं देते दूसरा ज़र वो है के केफ और कंगारू यह काफी जिती सवाव के होते हैं बर वहीं शादी के बाद यह अपने पत्मी के गंडूल में रहते हैं और अपनी बीवी के लिए कुछ भी करने को तयार होते हैं वैसे शादी से पहले के नाम के पुरुष बहुत रॉनgem दिखाते हैं पर शादी के बाद इनका बेवार पूरी तरह से बदल जाता है और इस पत्नी के लिए समर्पित हो जाते हैं उसके बाद है आर आर मतलब अपनी पत्नी की खुश रखने के लिए इस अक्षरवले पूरुश जोते है पुरी कोशिश करते हैं शादी के बाद ये लोग अपनी पत्नी से कुछ काम करवाना नहीं चाहते हैं ये नहीं चाहते हैं कि शादी के बाद इनकी पत्नी को किसी भी तरकी कोई तकलीफ हो एवन जब ये काम पर से वापस लॉट कराते हैं तो ये कोशिश करते हैं कि अपनी पत्नी का कुछ न कुछ काम करते हैं तो ये इनका सहयोगी रविया ही दूसरों की नजरों में इने पत्नी का गुलाब बना देता है और लोग कहते हैं ये बहिया ये तो जुरू का गुलाब है चौथा है पी, पी फॉर पीकॉक पी अच्छर के नाम वाले पुरुष अपने बैवाहिक जीवन को काफी समझतारी और दिमाग से चलाते हैं ये अपने पत्नी की हर बात मानते हैं जिसके कारणे बीवी की गुलाम कहा जाता है ये जो रूपा गुलाम कहा जाता है अपनी पत्नी के प्यार में ये लोग पूरी तरह से पागल होता है ये अपने बेवाहिक जीवन की खुशियां बनाए रखने के लिए अपनी पत्नी की हर छोटी बड़ी बात मान कर चलते हैं और उससे पूरा सही होगा और प्यार देते हैं ताकि इनकी आपसी रिष्टा हमेशा फुशाद है सके उनकी यही सोच उन्हें जोरू का गुलाम मिला देती है अप जो जो जोरू का गुलाम है ऐसा नहीं कि आप उनके गुलाम हो गए आपका ये प्यार है जिसे लोग जोरू का गुलाम का नाम दे देते हैं तो धन्यवाद आपका हमारी चैनल पे स्वागत है आप हमारी चैनल पे सब्स्ट्राइब करें और अपने कमेंट धन्यवाद